नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
चालक परीक्षण केंद्र के लिए नियम अधिसूचित, बिना टेस्ट मिलेगा ड्राइविंग लाइसेंस। Corona अनलॉक के बाद उत्पादन बढ़ाने में जुटी वाहन कंपनियां, बिक्री में गिरावट।
सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने मान्यता प्राप्त चालक प्रशिक्षण केंद्रों के ड्राइविंग लाइसेंस के लिए नियम अधिसूचित कर दिए हैं। इन केंद्रों पर उम्मीदवारों को उच्च गुणवत्ता का ड्राइविंग प्रशिक्षण एवं पढ़ाई कराई जाएगी। इनमें प्रशिक्षण के सफल उम्मीदवार को ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करते समय फिर से ड्राइविंग टेस्ट नहीं देना होगा और इन्हें इससे छूट भी होगी।
मंत्रालय ने कहा कि इन केंद्रों पर प्रशिक्षण का तमाम सुविधाओं के साथ ही ड्राइविंग परीक्षण ट्रैक होगा, जिससे अभ्यर्थियों को उच्च गुणवत्ता वाला प्रशिक्षण उपलब्ध कराया जा सकेगा। मोटर वाहन कानून 1988 के तहत इन केंद्रों पर रेमेडियल और रिफ्रेशर पाठ्यक्रम उपलब्ध कराए जाएंगे। ये नियम 1 जुलाई 2021 से लागू होंगे। इन केंद्रों पर दाखिला लेने वाले अभ्यर्थियों को पर्याप्त परीक्षण और जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। इन केंद्रों पर होने वाली परीक्षा को सफलतापूर्वक पास करने वाले अभ्यर्थियों को क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय पर ड्राइविंग लाइसेंस के लिए होने वाली ड्राइविंग टेस्ट देने की जरूरत नहीं होगी। इस प्रकार के मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण केंद्रों से वाहन चलाने का प्रशिक्षण पाने के बाद चालकों को ड्राइविंग लाइसेंस पाने में मदद मिलेगी। Bureau report, BCN news.
गर्मी के सीजन में राहत देने वाली सब्जियां बारिश का सीजन आते ही भाव खाने लगी है। लोकल का माल खत्म होने और बाहर से आने के चलते सब्जियों के भाव में बढ़ने लगे हैं।
अब तक जो बैगन चिल्लर बाजार में बीस रुपए प्रति किलो के मिल रहा था, वह भी थोक में ही बीस रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया है। इसके चलते यह चिल्लर में चालीस रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया है। इसी तरह 10 से 20 रुपए में मिलने वाली फूलगोभी भी लोगों को सताने लगी है। थोक बाजार में गोभी के भाव 25 से 30 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गए हैं, जिसके चलते चिल्लर में गोभी 40 से 60 रुपए प्रति किलो पर चली गई है। इसी तरह परवल, मेथी, करेला, टिंडा सहित अन्य सब्जियां 60 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है। टमाटर भी थोक में 20 रुपए प्रति किलो पर पहुंचने के चलते चिल्लर में 30 रुपए प्रति किलो बोला जा रहा है। Bureau report, BCN news.
अगर आप सोना खरीदना चाहते हैं तो ये सबसे सही वक्त हो सकता है, क्योंकि सोने के दाम दो ट्रेडिंग सेशन में ही सात सौ रुपये प्रति 10 ग्राम तक टूट चुके हैं। हालांकि चांदी पिछले हफ्ते मजबूती के साथ बंद हुई थी, आज इसमें भी जोरदार गिरावट है। सराफा बाजार में भी सोना और चांदी सस्ता हुआ है।
शुक्रवार को सोने का अगस्त वायदा तीन सौ बीस रुपए प्रति 10 ग्राम की गिरावट के साथ बंद हुआ था। इस दौरान भाव उनपचास हजार रुपए के नीचे फिसल गए थे। कीमतों में गिरावट आज भी जारी है। इस वक्त सोना अगस्त वायदा चार सौ पचास रुपए सस्ता होकर अड़तालीस हजार चार सौ पचास रुपए के लेवल तक फिसल चुका है। यानी बीते दो ट्रेडिंग सेशन में ही सोना सात सौ पचास रुपए के करीब सस्ता हो चुका है। चांदी की कीमतें भी आज टूटी है। चांदी का जुलाई वायदा करीब एक परसेंट की गिरावट यानी छह सौ रुपए की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहा है। भाव अभी इकहत्तर हजार छह सौ के करीब बने हुए हैं। हालांकि शुक्रवार की ट्रेडिंग में चांदी मजबूती के साथ बहत्तर हजार दो सौ सत्ताईस रुपए प्रति किलो पर बंद हुई थी। Bureau report, BCN news.
Corona virus के बढ़ते संक्रमण के कारण रेलवे स्टेशनों में प्रवेश प्रतिबंधित था। ऐसे में 2020 से 21 के वित्त वर्ष में रेलवे को प्लेटफॉर्म टिकट से आमदनी पर भारी नुकसान हुआ है। आरटीआई से मिली जानकारी के अनुसार पिछले वित्त वर्ष की तुलना में इस बार प्लेटफॉर्म टिकट बिक्री से रेवेन्यू में करीब चौरानवे प्रतिशत गिरावट आई है।
रेलवे ने बताया कि 2020 और 21 के वित्त वर्ष में फरवरी तक प्लेटफॉर्म टिकट बिक्री से उसे 10 करोड़ रुपए की कमाई हुई थी। वित्त वर्ष 2019 और 20 में रेलवे को प्लेटफॉर्म टिकट से एक सौ साठ दशमलव सत्तासी करोड़ रुपए की कमाई हुई थी, जो पिछले पाँच साल में सर्वाधिक थी। मार्च 2020 में प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन की घोषणा से पहले ही रेलवे ने स्टेशनों पर भीड़ को कम करने के लिए कदम उठाया था। मंडल रेलवे प्रबंधकों को प्लेटफॉर्म टिकट की दर तय करने और प्रवेश पर प्रतिबंध लगाना है या नहीं, इस पर निर्णय लेने का अधिकार था। गौरतलब है कि पूरे साल में अधिकतर समय कई रेलवे जोन में प्रवेश पूरी तरह से वर्जित रहा और सिर्फ वैध टिकट धारियों को ही स्टेशन में प्रवेश की अनुमति दी गई। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए लोगों को स्टेशन आने से रोकने के लिए प्लेटफॉर्म टिकट के दाम दस रुपए से बढ़ाकर तीस रुपए कर दिया गया। कुछ निश्चित जोन में प्लेटफॉर्म टिकट के दाम पचास रुपए करने का भी फैसला किया गया। रेलवे ने कहा कि टिकटों के दाम में बढ़ोतरी अस्थायी है और ऐसा महामारी को रोकने के लिए किया गया है। प्लेटफॉर्म टिकट से राजस्व करीब 131 करोड़ रुपए तक होता रहा है। हालांकि 2018 और 19 में एक सौ उनचालीस दशमलव बीस करोड़ रुपए का राजस्व आया था। 2019 और 20 में इसने 160 करोड़ रुपए का आंकड़ा छुआ था, लेकिन 2020 और 21 में इस वर्ष फरवरी तक यह गिरकर 10 करोड़ रुपए हो गया है। Bureau report, BCN news.
Corona संक्रमण के मामले कम होने के बाद राज्यों की ओर से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू करने और डीलरशिप खुलने से वाहन कंपनियां इस महीने अपने उत्पादन धीरे-धीरे बढ़ा रही है। उम्मीद है कि महीने के अंत तक अधिकांश कंपनियां दूसरी लहर के पहले की क्षमता पचासी से पंचानवे फीसदी उत्पादन करने लगेगी।
अर्थव्यवस्था में सुधार और टाली गई मांग को देखते हुए कंपनियां उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रेरित हुई है। कर्नाटक, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु में अब भी लॉकडाउन है। ऐसे में कार विनिर्माता काफी सतर्कता बरत रहे हैं। उत्पादन में तेजी को लेकर अन्य लोग भी ज्यादा अनुमान लगाना नहीं चाह रहे हैं। हालांकि इस बारे में कुछ लोगों का कहना है कि उत्पादन में तेजी डीलरशिप के पास स्टॉक बढ़ाने के लिए हो सकती है। कल पुर्जा बनाने वाले एक निर्माता ने कहा कि अधिकांश डीलरशिप के पास वाहनों का स्टॉक घटकर 20 दिन का रह गया है, जो सामान्य स्थिति में 25 दिन का होता है। असली परीक्षा आने वाले महीनों में खतरा बिक्री के प्रदर्शन में होगी। सभी तरह के वाहनों की थोक बिक्री मई 2021 में घटकर चार लाख बयालीस हजार तेरह वाहन रही, जो मई 2020 में तीन लाख पंद्रह हजार छह सौ अड़तालीस वाहन थी। हालांकि 2020 में महामारी के कारण सब कुछ प्रभावित हुआ था। ऐसे में 2019 के आंकड़ों से इसकी तुलना करने से सही तस्वीर दिखेगी। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आगे डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
चालक परीक्षण केंद्र के लिए नियम अधिसूचित, बिना टेस्ट मिलेगा ड्राइविंग लाइसेंस। कोरोना अनलॉक के बाद उत्पादन बढ़ाने में जुटी वाहन कंपनियां, बिक्री में गिरावट।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।